नमस्कार दोस्तों, मैं सतपाल वर्मा अपने YouTube channel SP Talks में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूँगा कि आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर कर दें ताकि मैं वीडियो की शुरुआत करूं। और जिस जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो बेल आइकॉन का बटन दबा करके सब्सक्राइब भी करें। दोस्तों, बेल आइकॉन का बटन दबाना ज़रूरी है क्योंकि तभी आपके पास मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचेगी। यदि आप वैसे सब्सक्राइब कर देंगे, बेल आइकॉन का बटन नहीं दबाएंगे तो मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगी। इसलिए बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें। चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमने जो पब्लिक वर्क अकाउंट पर वीडियो की सीरीज डिस्कस की थी, जिसमें हमने कैश बुक डिस्कस की थी, कॉन्ट्रैक्टर बिल डिस्कस किया था और कॉन्ट्रैक्टर बिल के अंदर हमने aid to contractor, secured advance और बिल कैसे बनता है, ये हमने फर्स्ट एंड फाइनल बिल और रनिंग अकाउंट बिल फार्म 24 पर वो हमने अच्छी तरह से सीखा। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया। उसी सीरीज में कॉन्ट्रैक्टर बिल का जो अंतिम चरण है उस पर आज की ये वीडियो आधारित है। वो क्या है? कॉन्ट्रैक्टर लेजर। क्या आपने भुगतान कर दिया, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्टर लेजर का संबंध केवल रनिंग अकाउंट बिल से है दोस्तों, जहां पे हम ठेकेदार को एडवांस पेमेंट करते हैं, सिक्योर्ड एडवांस देते हैं, वही उसी का हम वापस रिटर्न भी लेनी होती है। और यदि हमारे पास खाता नहीं होगा कॉन्ट्रैक्टर का तो हमें क्या पता, क्योंकि उसमें सारे वर्क चढ़ते हैं ना, एक वर्क का तो होता नहीं है एक। और ये कॉन्ट्रैक्टर लेजर का प्रावधान कहाँ है? सीएजी ऑफ इंडिया के द्वारा प्रकाशित जो पुस्तक है अपनी, कौन सी, आप ये जो एसएस के स्टूडेंट हैं उनके सिलेबस में भी है, और जो PWD, B and R, irrigation, public health में काम करने वाले कर्मचारी हैं उनको मालूम है, अकाउंट ब्रांच में इस किताब का इम्प्लीमेंटेशन होती है, इसी पर उनका अकाउंट बनते हैं, एजी को जाते हैं अकाउंट कोड वॉल्यूम 3 के ऊपर, और उसी का ये फार्म है। कौन सा फार्म? PWA 14 contractor bill. इसको मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि आप ने इसमें एंट्री कैसे कैसे करनी है, इसकी बैलेंसिंग कैसे कैसे करनी है। तो इसलिए वीडियो को स्किप ना करें बिल्कुल भी, मेरे वीडियो को ध्यान से शुरू से लेकर आखिर तक देखें। चलो शुरुआत करते हैं, आप देखिए अपने स्क्रीन पर।
तो ये देखिए दोस्तों, contractor ledger form PWA DF चौदह, फार्म PWA चौदह, और ये किसका है? ये आर्टिकल 150 में प्रावधान है। कौन सा? अकाउंट कोड वॉल्यूम 3 जो मैंने आपको अभी बताया सीएजी की किताब है, उसमें ये फार्म नंबर 14 है, आपकी किताब में मिल जाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका प्रावधान, ये आर्टिकल 150 है। इस ये फार्म क्या है और कैसे यूज होता है, कौन सा? कॉन्ट्रैक्टर लेजर।
तो इसमें क्या लिखा है, the accounts relating to contractors should be kept in contractor ledger form PWA 14, मैंने आपको बताया इसमें रखा जाता है। और सेपरेट फोलियो, फोलियो कहते हैं पेज को, और सेट ओ फोलियो, या तो एक पेज पर एक ठेकेदार का या एक ठेकेदार के लिए 5-7 पेज छोड़ दें, ऐसे ही करना चाहिए ताकि पता नहीं कि उसमें 50 एंट्रियां 100 एंट्रियां हो, और उस तरह एक ठेकेदार का एक फोलियो खुलेगा। बीइंग रिजर्व्ड, सारे पेज कौन से, फॉर ऑल द ट्रांजैक्शन, जितनी भी ट्रांजैक्शन होगी with each contractor for whom a personal account is maintained, vide article 151 जो ये नीचे बताया है। कैसे, except in the following cases, इनके अलावा जो निम्नलिखित केसों के अलावा क्या है, a personal account should be opened in the ledger for every contractor, इनके अलावा कौन सा, whether or not a formal contract has been executed, जब तक एक फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट नहीं हो जाता। कैसा, यदि काम और supply entrusted to him is not important and no payment is made to him except on the first and final bill. यदि मैंने आपको बताया ना कि यदि फर्स्ट एंड फाइनल बिल पर पेमेंट हो रही है तब तो लेजर का प्रयोग नहीं होगा, अन्यथा होगा। On completion of work if any material are issued to the contractor और any payment are made on his behalf, a ledger account should be opened. यदि इस प्रकार का कुछ होता है, कुछ दिया जाता है, उसका मटेरियल इशू होता है, तभी ही उसको खाता खुलेगा। कौन सा, ये कॉन्ट्रैक्टर लेजर। और बी में क्या कहा, इफ यदि under the rule of government a consolidated monthly account for on account payment to petty contract employed on the same work और sanction of work is prepared in reference किसके, to a separate bill for each payee a single ledger head petty contractor should be opened for the running account of all such contractor. अब ये पोस्टिंग बताइए कैसे होगी, वो मैं आपको बताऊंगा कि आर्टिकल 138 में बताया गया है जो सा उसी की तरह से, और ये डिटेल है। आगे बैलेंसिंग कैसे होगी, ये तो आपने ऊपर तो पोस्टिंग कर ली, वो मैं पोस्टिंग बताऊंगा। बैलेंसिंग कैसे करनी है, आर्टिकल 153 बोलता है the ledger account should be closed and balance, बताया ना मंथली, हर महीने क्लोज होगा, बैलेंस होगा। The closing balance of each personal account, क्योंकि पर्सनल अकाउंट है ना ये तो ठेकेदार का, वो account should be in such detail as to show in respect of each separate work, प्रत्येक वर्क के लिए, भिन्न भिन्न वर्कों को नहीं, एक वर्क के लिए। और account चाहे वो स्टॉक का है या परचेज का है, the amount outstanding under the each of the three suspense account, कौन से आएंगे, कौन से एडवांस पेमेंट, सिक्योर्ड एडवांस या अदर ट्रांजैक्शन कोई हो रही है with a quotation in each case of the last running account bill. पिछले बिल में जो हुआ था वो सारा का सारा and of all the vouchers supporting unadjusted outstanding under other transaction में हो कोई, वो भी वो क्या करना है, not incorporated in the last bill, जो के लास्ट बिल में नहीं आई थी। इसमें नोट दिया है the petty contractors ledger account should also be closed. छोटे कॉन्ट्रैक्टर जो होते हैं ना, छोटे छोटे काम वाले, उनका क्या करना है, should be also be closed and balanced in the same way. इसी आधार पर जो ऐसे ऊपर बड़े ठेकेदारों का है ऐसे ही बैलेंस किया जाना है, ऐसे ही क्लोज किया जाना है। Recorded at pertaining wholly on the suspense head other transaction की। और क्या कहा है, पीरियोडिकली एक सौ चौवन आर्टिकल में समय समय पर कोई पीरियड है क्या, all the personal account in the ledger should be examined. चाहे आप पंद्रह दिन पे कर लो, महीने पे कर लो, तीन महीने पे कर लो, पीरियोडिकली फिक्स कर लो। Should be seen, देखो उनका क्या, नंबर एक, that balance do not remain outstanding for a long time, लंबे समय तक बैलेंस नहीं बचा होना चाहिए बिना जस्टिफिकेशन के। और दूसरा, that in the case of running account bill are prepared at reasonable interval. और जो रनिंग अकाउंट बिल है वो मेजरमेंट होते ही तुरंत नजदीक के समय में जल्दी जल्दी ही रीजनेबल टाइम में, विश्वसनीय समय में बनते रहें, ये आपने देखना है। अब ये देखिए दोस्तों, ये है आपका कॉन्ट्रैक्टर लेजर, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है आपका ओरिजिनल किताब का जो अकाउंट कोड वॉल्यूम तीन में है कॉन्ट्रैक्टर लेजर। देखिए ये आपकी एक सौ बीस नंबर पेज पर वहां पे किताब में मिलेगा। ये क्या है, पर्टिकुलर ऑफ बिल, यहां तक का ये बिल का है। आगे net transaction detailed by suspense head, suspense head में क्या ट्रांजैक्शन है वो, नेम ऑफ वर्क क्या काम हुआ ये इसमें आ गया, और क्रॉस ट्रांजैक्शन क्या हुई, डेबिट क्या हुआ और क्रेडिट क्या हुआ, और टोटल वैल्यू ऑफ वर्क और सप्लाई क्या हुई किसकी, इस काम की। और आगे रिमार्क्स, ये ग्यारह कॉलम है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, इसी तरह ये ग्यारह कॉलम है दोस्तों। अब इनमें एंट्री कैसे करनी है, अब ये देखिए उदाहरण के तौर पे उन्नीस सौ उनतालीस का रेफरेंस लिया, मार्च उन्नीस सौ उनतालीस लिखा और क्या कर दिया, बैलेंस ब्रॉड ओवर।
पिछले बैलेंस लाए हैं पिछले पेज से, क्या इसमें एडवांस पेमेंट, ये डेट थी, ये नंबर है क्या वाउचर का, serial number, if a running account bill कौन सा है, फर्स्ट रनिंग है, सेकंड रनिंग है, थर्ड रनिंग है, और ये इसका वाउचर नंबर और ये डेट, और ये आ गई अकाउंट एडवांस पेमेंट डेबिट के लिए प्लस का चिन्ह और माइनस क्रेडिट के लिए, ये चिन्ह लगाने पड़ेंगे आपको, माइनस कर रहे हैं जैसे ये लग रहा है आगे बताऊंगा मैं, और या प्लस आपने उसको दिया है तो प्लस, और यदि उससे आया है तो माइनस। अब यहाँ बैलेंस था अठतीस सौ पचास रुपये एडवांस पेमेंट का पिछला रुका हुआ, सिक्योर्ड एडवांस का बाईस हजार एक सौ छियासठ रुपये का, ये हम ओपनिंग बैलेंस उठा रहे हैं यहाँ पे, और अदर ट्रांजैक्शन के उसके आए थे नौ सौ अठारह रुपये, ये माइनस में आ गए यहाँ पे, और इन सारों का टोटल, ये जो टोटल आया सारा, ये डेबिट हो गया पच्चीस हजार अट्ठानवे रुपये, ठीक है, किसका बैलेंस ये आ गया। अब आप आगे देखो, आगे क्या हुआ कि ये construction residential quarter at Hazurpur, ये उदाहरण है किताब में दिए हुए आपके। इसमें कौन सा आठवां बिल था, वो चार पैंतालीस तेरह तीन थर्टी नाइन का उदाहरण है ये। इकतालीस रुपये एडवांस पेमेंट, छः सौ छः रुपये सिक्योर्ड एडवांस लेस हो गया, और ये पाँच सौ तेरह रुपये की अदर ट्रांजैक्शन लेस हो गई, और ये आठ हजार एक सौ सात रुपये डेबिट हुए वोचर में से, और ये क्रेडिट हुए, और टोटल वर्क डन इतना बन गया। ये बिल से डिटेल है सारी की सारी। जब आप बिल की पोस्टिंग करेंगे तो इतना कॉलम वाइज का आपको किस कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ते रहो, उसकी लिखते रहो, वहां पे प्रिंटेड है सारा कुछ। मैंने आपको रनिंग अकाउंट बिल दिखाया था फार्म नंबर चौबीस में। फिर ये अगली ट्रांजैक्शन आ गई, ये जो है ये एक ही वाउचर से ये हुआ क्या, एक कंस्ट्रक्शन मटेरियल क्वार्टर एट जो थो फर्स्ट एंड फाइनल बिल था, ये भी एंट्री आई इसमें। कंस्ट्रक्शन टेलीग्राफ ऑफिस था शिमला का, इसका भी आ गया। छोटे छोटे हैं ना ये, ये एक ही वोचर में पेमेंट कर दी इसकी, और इसमें ये वर्क डन आया था, इसका टोटल वर्क डन था ये ग्रांड टोटल, और ये क्रेडिट और ये डेबिट। इसी तरह इसका हुआ ये, और ये लास्ट में इसका हो गया कौन से का, ये construction clerk quarter at Dhar value of brick supplied by purchase from Kaluram, इससे नौ सौ चालीस रुपये की होगी।
अब ये पोस्टिंग तो कर दिया आपने, लेकिन किसकी है ये? कृपा राम था कोई कॉन्ट्रैक्टर यहाँ पे टॉप पे, कृपा राम का नाम है, अर्थात ये कृपा राम कॉन्ट्रैक्टर का अकाउंट है। कालू राम से तो का रेफरेंस है, ये हम उन्हें परचेज करी दी किसको, किसका खाता खोल रहे हैं हम, कृपा राम ठेकेदार का। तो ये आपका हो गया। और लास्ट में जो होता है वो ऑटोमेटिकली ये बैलेंस होता चला जाएगा, लास्ट में ये बैलेंस हो जाएगा जब आप इसको क्लोज करेंगे। ये पोस्टिंग होती चलेगी दोस्तों। तो कहने का भाव ये है आपका, ये आपको लेजर अकाउंट बनाना है और इस ये कहीं भेजना नहीं होता, ये कहीं भेजना नहीं होता, इसमें कहीं सिग्नेचर नहीं होते, लेकिन डीलिंग असिस्टेंट को अपने इनिशियल कर देने चाहिए ताकि उसको पता हो ये पोस्टिंग मेरे हाथ की है और ये इसका कोई लेखा जोखा कहीं नहीं बनता, कोई अलग से जी को नहीं जाता। ये तो एक लेजर अकाउंट है जो कि बैलेंस जीरो होना चाहिए लास्ट पे, बिल्कुल जब ठेकेदार का बिल्कुल हिसाब किताब कर रहे हैं तो ये सारा का सारा खाता जीरो हो जाएगा।
आपने देखा और समझा कि कैसे कॉन्ट्रैक्टर लेजर बनाया जाता है, कैसे इसमें पोस्टिंग की जाती है और कैसे इसकी बैलेंसिंग की जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। इसलिए यदि पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर भारी मात्रा में करें और मेरे चैनल को बेल आइकन का बटन दबा करके सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत सूचना मिले। इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों नमस्कार।